हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे science के पूरे 1000 क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे, चाहे वो ssc के एग्ज़ाम्स हों, चाहे वो टेट के एग्ज़ाम्स हों, चाहे वो रेलवे के एग्ज़ाम्स हों, चाहे वो स्टेट ssc के एग्ज़ाम हों, चाहे वो army के एग्ज़ाम्स हों। इन सभी एग्ज़ाम्स के लिए ये video काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इसलिए जब भी आपका कोई एग्ज़ाम होता है उससे कुछ दिन पहले आप इस video को कम से कम दो या तीन बार देखकर ज़रूर जाएं, इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को। पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। आग बुझाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? Carbon dioxide. Electronic bulb के निर्माण में किस कांच का प्रयोग किया जाता है? फ्लिंट कांच। सिलिका का क्रिस्टलीय रूप है स्फटिक। कार्बन डेटिंग से किसकी आयु का निर्धारण किया जाता है? जीवाश्म। कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है हीरा। भूरा कोयला किसे कहते हैं? लिग्नाइट को। ट्रांजिस्टर बनाने में प्रयुक्त किया जाता है सिलिकॉन। कृत्रिम हीरे के नाम से जाना जाता है सिलिकॉन कार्बाइड। सूखी बर्फ रूप होती है कार्बन डाइऑक्साइड का। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की है। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने और इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने। प्रकाश रासायनिक धूम बनाने में प्रयोग किया जाता है नाइट्रोजन ऑक्साइड को। हास्य गैस का रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड N two O. अम्लीय वर्षा का कारण है सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four. Haber विधि का, हेबर विधि द्वारा किसका उत्पादन किया जाता है? अमोनिया का। अश्रु गैस के नाम से जाना जाता है अमोनिया एन एस थ्री को। सोना और प्लेटिनम को गलाने में किसका उपयोग किया जाता है? अम्लराज या एक्वा रेजिया। माचिस की तीली में किसका प्रयोग किया जाता है? लाल फास्फोरस का। हड्डियों का मुख्य अवयव है कैल्शियम। ऑक्सीजन की खोज किसने की? जोसेफ प्रीस्टले ने सत्रह सौ चौहत्तर में। किस तत्व को कॉपर का शत्रु माना जाता है? गंधक को। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी। अत्यधिक शराब का सेवन करने से शरीर का कौन सा अंग विशेष रूप से प्रभावित होता है?
यकृत या लीवर। शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है? इसका उत्तर है तिल्ली या स्प्लीन। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? क्वांटासोम। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? दो। शरीर में रक्त की सफ़ेद कोशिकाओं का क्या काम होता है? बीमार सॉरी, शरीर को बीमारियों से बचाना। इसको हम डब्ल्यूबीसी भी बोलते हैं। सफ़ेद रक्त कणिकाओं को डब्ल्यूबीसी भी कहते हैं। मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को पृथक करने का काम कौन सा अंग करता है? वृक्क या गुर्दा या किडनी। चालीस वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? Nuclear reactor. डायनेमो का क्या कार्य है? यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करना या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। पिचलैंड से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया जा, किया जाता है या किया गया था? रेडियम। प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? सेल्यूलोज। समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय नहीं पाए जाते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है। वृद्धावस्था के अध्ययन को क्या कहते हैं? जेरेंटोलॉजी। डोलोमाइट, जिसका सूत्र सी ए सी ओ थ्री है, किसका अयस्क है? डोलोमाइट किसका अयस्क है? कैल्शियम का। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin C. ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र है ऑडियोमीटर। दूध के खट्टे होने का कारण होता है जीवाणु लैक्टोबैसिलस। इस जीवाणु का नाम है लैक्टोबैसिलस। प्रिज्म द्वारा सबसे अधिक विचलित होने वाला रंग कौन सा है? बैंगनी। रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक का कार्य क्या करता है या प्रशीतक क्या होता है? फ्रियोन। किस अंग के काम न करने पर डायलिसिस किया जाता है? वृक्क या किडनी के। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या होता है? प्रमस्तिष्क या सेरिब्रम। राइफल चलाने पर लगने वाला झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है? रेखीय संवेग के संरक्षण का या कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम।
प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन था? हरगोविंद खुराना। चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का क्या कारण है? वहाँ सभी गैसों का वर्ग माध्य मूल वेग उनके पलायन वेग से अधिक है। किस एक कोशिकीय शैवाल का उपयोग अंतरिक्ष में खाद्य की पूर्ति के लिए किया जाता है? क्लोरेला का। प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? आइसोप्रीन का। प्रत्यावर्ती धारा की माप किस यंत्र द्वारा की जाती है? तप्त तार एमीटर या हॉट वायर एमीटर द्वारा। प्रकाश तरंगों को किस गुण के कारण अनुप्रस्थ तरंग कहा जाता है? ध्रुवण के कारण या पोलराइजेशन के कारण। द्रव्य की चौथी अवस्था क्या है? प्लाज्मा। एक वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र कहाँ होता है? वलय वृत्त के केंद्र पर। मानव रक्त का पीएच मान होता है सात दशमलव चार या क्षारकीय। जीरो से सात डिग्री तक का जो पीएच होता है उसे का क्या कहते हैं? एसिड, एसिडिक पीएच होता है, ठीक है। और इससे ऊपर सात से चौदह तक क्या होता है? बेसिक या क्षारीय, और इसको बोलते हैं अम्लीय पीएच। ग्रह गति सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? केपलर ने। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फ्यूजन पर। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। कौन सा पदार्थ तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? पानी। खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा क्या है? कार्बन। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? हीरे के भार का मात्रक। और सोने के संबंध में क्या होता है? सोने की शुद्धता। गैल्वेनीकृत लोहे पर किसका लेप चढ़ाया जाता है? जिंक का। सीवी रमन का जन्म कब हुआ? सात नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को। भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? डॉक्टर सीवी रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज करने के दिन के उपलक्ष्य में। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? घेंघा या ग्वाइटर, या इसको गलगंड भी हम कहते हैं। विद्युत मोटर का कार्य क्या होता है?
विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करना। पृथ्वी का औसत घनत्व क्या है? पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। पृथ्वी का औसत घनत्व क्या है? पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। सूर्य सदैव पूरब से निकलता है, क्यों? क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। पौधों में वाष्पो वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? पोटोमीटर। रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? P B three O four. मानव शरीर में विटामिन के का संश्लेषण किस अंग में होता है? कोलन या मलाशय में। डार्क एवेंजर क्या है? एक प्रकार का कंप्यूटर वायरस है। शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। यहाँ पे पीएच होगा, ठीक है, पीएच, फाइकोलॉजी। कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में। मेनिनजाइटिस रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? मस्तिष्क से। मानव शरीर में रक्त का थक्का न बनने का कारण क्या है? रक्त का थक्का बनने का कारण क्या है? ना बनने का कारण क्या है? हिपैरिन की उपस्थिति। हिपैरिन की उपस्थिति के कारण रक्त रक्त का थक्का जो है मानव शरीर में नहीं बनता है। चाय बनाने के लिए विद्युत केतली में पानी किस विधि द्वारा गर्म होता है? कन्वेक्शन विधि द्वारा। हाइपोग्लाइसीमिया रोग रक्त में किसकी कमी के कारण होता है? ग्लूकोज की। मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पिट्यूटरी। एंजाइम मूलतः क्या होते हैं? प्रोटीन। पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? यकृत में। कृष्ण छिद्र या ब्लैक होल सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? एस चंद्रशेखर ने। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? Cyanocobalamin. Tetraethyl lead TEL petrol में क्यों मिलाया जाता है? अपस्फोटन दर को बढ़ाने के लिए या एंटी नॉकिंग रेट को बढ़ाने के लिए।
हीरा चमकता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है हाइग्रोमीटर द्वारा। रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है वास्तविक, उल्टा और वस्तु से छोटा। पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? जॉन सॉल्क ने। गोबर गैस का मुख्य घटक है मीथेन या सी एच फोर। न्यूटन प्रति किलोग्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? त्वरण या एक्सीलरेशन का। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विषाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरोलॉजी। कैलोमल क्या है? Mercurous chloride H G two C L two. सिंदूर का रासायनिक नाम है मर्क्यूरिक सल्फाइड एच जी एस। झूठा सोना या फूल्स गोल्ड किसे कहते हैं? आयरन सल्फाइड या आयरन पायराइट को। आंतों में प्रोटीनों को एमिनो अम्ल में अपघटित करने में उत्प्रेरक होता है। पेप्सिन एंजाइम। पैनक्रियाटिक जूस में पाया जाने वाला एंजाइम है ट्रिप्सिन एंजाइम। एस्ट्रोडी क्या है? ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाला एक्सरे उपग्रह, जापानी एक्सरे उपग्रह। मनुष्य हृदय में सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार स्पंदन होता है? बहत्तर बार। रक्तदाब को मापने वाला यंत्र है स्फिग्नो स्फिग्मोमैनोमीटर स्फिग्मोमैनोमीटर। रक्त समूह की खोज किसने की? कार्ल लैंडस्टीनर ने। समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? नाइट्रोजन का। इथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? जानवरों के व्यवहार का अध्ययन उनके सामान्य वातावरण में। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला विज्ञान के किस क्षेत्र से संबंधित थी और कौन थी? ये विज्ञान के भौतिक विज्ञान क्षेत्र से संबंधित थी और कौन थी? मैडम क्यूरी। और इनको 1903 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
पानी में सुई तो डूब जाती है, जबकि भारी समुद्री जहाज़ तैरता रहता है, क्यों? क्योंकि जहाज़ के डूबे हुए भाग से हटाए गए पानी का भार जहाज़ के भार के बराबर होता है, इसलिए वह प्लवन करता है, जबकि सुई के द्वारा हटाए गए पानी का भार उससे कम होता है, जिससे सुई डूब जाती है। भारत का स्वदेश निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? इनसेट टू ए। सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में कौन सा विटामिन बनता है? Vitamin D. Halley पुच्छल तारा कितने वर्षों बाद दिखाई देता है? ये दिखाई देता है छिहत्तर वर्षों बाद, और ये कब दिखाई दिया गया था? उन्नीस सौ छियासी में। किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ रात में सुरक्षित उड़ सकता है? पराश्रव्य या अल्ट्रासोनिक तरंगों की सहायता से। एचआईवी विषाणु से कौन सा रोग होता है? इससे होता है एड्स रोग। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन उपयोगी है? विटामिन के। एम्पियर सेकेंड मात्रक है आवेश की मात्रा का। परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार की अभिक्रिया होती है? नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फ्यूजन। गामा किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है? किसी भी प्रकार का आवेश इन पर नहीं होता। शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? किडनी या वृक्क के माध्यम से। हाइड्रोफाइट्स किन्हें कहते हैं? जलीय पौधों को। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु के कितने प्रतिबिंब होते हैं? अनंत, इनफाइनाइट। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु का सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? दूसरा प्रतिबिंब सबसे अधिक चमकीला होता है। तेल का जल के पृष्ठ पर फैल जाना, जाने का क्या कारण है? क्योंकि तेल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा कम होता है। पेंसिल का लेड होता है ग्रेफाइट। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन होता है, क्यों? क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। लोलक या पेंडुलम घड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती हैं? लोलक की लंबाई बढ़ जाने के, बढ़ जाने से उनका आवर्तकाल बढ़ जाता है, जिससे घड़ियां सुस्त हो जाती हैं।
ऊंचे स्थानों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर उबलने लगता है, क्यों? क्योंकि वहां पर वायुमंडलीय दाब कम होता है। पीतल मिश्र धातु है तांबा और जिंक की, कॉपर और जिंक की। गैसों का दाब मापने वाला यंत्र है मैनोमीटर। एंजाइम ट्रिप्सिन प्रोटीन या पेप्टोन को किसमें बदल देता है? जो एंजाइम ट्रिप्सिन होता है वो प्रोटीन और पेप्टोन को किसमें बदलता है? छोटे पेप्टाइड्स में। मनुष्य में दाद रोग या रिंगवॉर्म किसके कारण होता है? कवक या फंगस के कारण। स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin C. सबसे भारी धातु कौन सी है? ओस्मियम। विद्युत का सबसे अच्छा चालक क्या है? चांदी या सिल्वर। पोटेशियम का अयस्क है कार्नेलाइट। यूरेनियम के नाभिक में विघटन से अंततः क्या प्राप्त होता है? सीसा। ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? डेसिबल। स्टेनलेस स्टील किन धातुओं के मिश्रण से बनता है? क्रोमियम, लोहा और निकेल। मधुमेह के रोगी के पेशाब में किसकी अधिकता होती है? शर्करा या शुगर की। द्रव चालित ब्रेक या हाइड्रोलिक ब्रेक्स किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? पास्कल के नियम या पास्कल के सिद्धांत पर। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? कॉर्नबर्ग ने। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाले हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? Sodium thiosulphate. Bhopal gas दुर्घटना से कौन सी गैस संबंधित है? Methyl isocyanate. Methyl isocyanate. Auxanometer से क्या मापा जाता है? पौधों की रेखीय वृद्धि दर, linear growth rate of plants. कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलने से कमरे के ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है? ताप बढ़ जाता है। ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? इनकी चालकता बढ़ जाती है। मनुष्य की श्रव्यता सुनने की क्षमता कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। हरा कसीस का रासायनिक सूत्र और रासायनिक नाम क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है F E S O four dot seven H two O और इसका रासायनिक नाम है फेरिक सल्फेट।
विद्युत तीव्रता का मात्रक है न्यूटन प्रति कूलाम। विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरोल। भारी जल क्या है? Deuterium oxide D two O. Trachoma रोग किस अंग से संबंधित है? आंख से। हेपेटाइटिस बी किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है? पीलिया के लिए। एपिलेप्सी रोग संबंधित है तंत्रिका तंत्र या नाड़ी संस्थान से। सर्वग्राही या यूनिवर्सल रिसीवर रक्त समूह कौन सा है? यह है ए बी। सर्वदाता यूनिवर्सल डोनर रक्त समूह है ओ। चेचक के टीके की खोज किसने की? एडवर्ड जेनर ने। दूध एक आदर्श आहार है, लेकिन इसमें किन तत्वों की कमी होती है? आयरन और कॉपर की। शैलिंग प्रतिशत मूंगफली की गुणवत्ता ज्ञात करने का आधार है। शैलिंग प्रतिशत से क्या ज्ञात करते हैं? मूंगफली में दोनों दानों का प्रतिशत, यहाँ पे दानों होगा। विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न क्या है? जौ। किस बकरी को विश्व की दूध की रानी या मिल्क क्वीन ऑफ वर्ल्ड के नाम से जाना जाता है? इस बकरी का नाम है सानेन। प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? 90 कैलोरी लगभग। मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण क्या है? हीमोग्लोबिन। मनुष्य में गैस्ट्रिक जूस किस अंग से स्रावित होता है? आमाशय, पैनक्रियास से। The origin of species पुस्तक किसने लिखी है? डार्विन ने। प्रोसेसर की गति किसमें मापी जाती है? मेगाहर्ट्ज या गीगाहर्ट्ज में। डीटीपी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा के लिए लगाया जाता है? टिटनेस, डिप्थीरिया और काली खांसी से बचाने के लिए। मछलियों में श्वसन होता है गलफड़ों द्वारा। वाटसन और क्रिक को जीव विज्ञान की किस खोज के लिए नोबेल दिया गया था? डीएनए की डबल हेलिक्स मॉडल या पद्धति की खोज के लिए इन्हें नोबेल दिया गया था। बैक्टीरिया की खोज किसने की? बैक्टीरिया बैक्टीरिया या जीवाणु, इसकी खोज की है ल्यूवेन हॉक ने। विज्ञान की शाखा एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इसमें घास का अध्ययन किया जाता है।
पीडियाट्रिक्स का संबंध है बच्चों के रोगों से। हाइड्रोमीटर से मापते हैं आपेक्षिक घनत्व, रिलेटिव डेंसिटी। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स या सुक्रोज। एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है बुखार कम करने के लिए। मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण। हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी क्या है? अपने स्वास्थ्य के बारे में असामान्य मानसिक चिंता की बीमारी हाइपोकॉन्ड्रिया कहलाती है। नेत्रदान में रोगी में आंख से किस भाग का प्रतिरोपण करते हैं? कार्निया का प्रतिरोपण करते हैं, ट्रांस, ट्रांसप्लांटेशन। पेलेग्रा रोग किसकी कमी के कारण होता है? नियासिन की। चंद्रमा के तल से आकाश काला दिखाई देता है, क्यों? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। सामान्य स्थिति में हृदय से आने वाले रक्त का कितना प्रतिशत भाग गुर्दे को मिलता है? चौबीस प्रतिशत। नाइलॉन प्लास्टिक के आविष्कारक कौन थे? कैरायर्स। उन्नीस सौ सैंतीस में इसका इन्होंने आविष्कार किया था। लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम है लिथार्ज। स्तनधारी प्राणियों में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस प्राणी का होता है? बकरी का। रेडियो एक्टिवता की इकाई क्या है? रेडियो एक्टिवता की इकाई है वैक्यूरल। खसरा रोग, खसरा होने का कारण क्या है? वायरस। ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? एकॉस्टिक्स। प्रदीप्त घनत्व का मात्रक क्या है? लक्स। बादल का हवा में तैरने का कारण क्या है? वायु की श्यानता एवं अपने कम घनत्व के कारण बादल हवा में तैरता है। पानी का अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? तो ये होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। इंसुलिन की खोज किसने की? वेंटिंग ने। हड्डियों में फास्फोरस किस रूप में पाया जाता है? कैल्शियम फास्फेट के रूप में। किस उपकरण द्वारा ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई मापी जाती है? समुद्र की गहराई मापने वाला उपकरण कौन सा है? तो इसका नाम है सोनार। जेरोप्थैल्मिया किसकी कमी के कारण होता है? ये होता है विटामिन ए की कमी के कारण, और विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी भी होता है। पायरोडॉक्सिन किसका रासायनिक नाम है? विटामिन बी सिक्स का।
सोडियम के किस यौगिक को वाटर ग्लास कहा जाता है? Sodium silicate Na2SiO3 को। चुंबकीय दृष्टि से ऑक्सीजन क्या है? अनुचुंबकीय या पैरामैग्नेटिक। रक्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता है? हीमोफीलिया में। डीएनए उपस्थित होता है केंद्रक में। आनुवांशिकता की खोज किसने की? इसकी खोज की है ग्रेगर जॉन मेंडल ने। पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार के लेंस की भांति कार्य करता है? अवतल लेंस की भांति। साबुन के बुलबुले में प्रकाश की किस घटना के कारण रंग दिखाई देते हैं? प्रकाश के व्यतिकरण के कारण साबुन के बुलबुले में रंग दिखाई देते हैं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? ऊर्जा का। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? अल्फ्रेड नोबेल ने। अर्जेंटाइट किस धातु का अयस्क है? चांदी का। किसी तारे का रंग निर्भर करता है तारे के ताप पर। दूध का पीएच मान कितना होता है? छः दशमलव छः। मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है? पित्त यकृत में बनता है और गाल ब्लैडर में एकत्रित होता है। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का नाम है स्टेपेडियस। ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है? स्टडी ऑफ टिश्यूज, ये कहलाता है हिस्टोलॉजी। रेडियो तरंगें वायुमंडल के किस मंडल से परावर्तित होती हैं? आयन मंडल या आयनोस्फीयर से। टमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है? वर्णी लवक या क्लोरोप्लास्ट के कारण। पारिस्थितिकी संबंधित है जीव व पर्यावरण के सहसंबंधों से। भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब हुई? 1972 में। पृथ्वी का पलायन वेग कितना है? ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड। कृत्रिम गर्भाधान भारत में कब प्रारंभ हुआ? 1942 में। पुष्प विभिन्न रंगों के होते हैं क्यों? एंथोसाइनिन की उपस्थिति के कारण। सेब का खाने योग्य भाग है थैलेमस। मानव शरीर में एक मिनट में कितनी बार हृदय धड़कता है? बहत्तर बार। स्वयं बिना बदले रासायनिक अभिक्रिया की दर में परिवर्तन लाने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? उत्प्रेरक या कैटलिस्ट। फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार पानी का सामान्य क्वथनांक कितना है? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट।
समान परमाणु संख्या लेकिन अलग द्रव्यमान संख्या वाले अणु कहलाते हैं समस्थानिक या आइसोटोप्स। बोकारो स्टील प्लांट किस किस देश के सहयोग से बना? पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। मधुमक्खियों के काटने पर किसके कारण दर्द होता है? फार्मिक अम्ल के कारण। संवेग कैसी राशि है? सदिश राशि। हेमेटाइट किसका अयस्क है? लोहे का। सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया से। भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व क्या है? ऑक्सीजन। सामान्य ताप पर ध्वनि का वेग होता है 332 मीटर पर सेकेंड। सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब मिला? 1930 में। कंप्यूटरों के लिए चिप साधारणतः बने होते हैं सिलिकॉन के। मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी होती है फीमर जांघ की। ब्लू विट्रोल के नाम से किसे जाना जाता है? कॉपर सल्फेट को। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तने से। होलोग्राफी क्या है? वस्तु के त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित करने एवं पुनरावृत्ति करने की तकनीक। टेरामाइसिन नामक एंटीबायोटिक किस जीवाणु से प्राप्त होता है? स्ट्रेप्टोकोकस रिमोसस से। ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की? विक्टर हेस ने। विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या है? ओम। जर्मन सिल्वर में सिल्वर उपस्थित होता है या नहीं? इसमें सिल्वर उपस्थित नहीं होता। इसमें उपस्थित होते हैं तांबा, निकेल और जिंक। पक्षियों की पूंछ उनके किस काम आती है? हवा में उड़ते समय संतुलन बनाए रखने के काम। कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। घरों में बिजली सप्लाई के लिए तीन तरह की तारों का प्रयोग किया जाता है, लाइव, न्यूट्रल और अर्थ। इसी क्रम में तारों का रंग क्या होता है? लाल, काला और हरा। लाइव के लिए लाल, न्यूट्रल के लिए काला और अर्थ के लिए हरा। ध्रुव तारा अपने स्थान पर स्थित प्रतीत होता है क्यों? पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की सीध में होने के कारण। तारा बनने की प्रक्रिया का आरंभ किन गैसों से होता है? हाइड्रोजन व हीलियम। कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? सौर बैटरी।
आकाश का सबसे चमकीला सितारा है साइरस। नोबेल गैसें किसी अन्य परमाणु से क्रिया क्यों नहीं करती हैं? क्योंकि इनकी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। पटाखों में लाल रंग किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? स्ट्रांशियम की उपस्थिति के कारण। फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? एथिलीन का। फलों का अध्ययन कहलाता है पोमोलॉजी। रक्तकोष में रक्त किस रसायन के साथ रखा जाता है? सोडियम नाइट्रेट व डेक्सट्रेट के साथ। प्रकाश में ध्रुवण की घटना क्या सिद्ध करती है? प्रकाश की तरंगें अनुप्रस्थ या ट्रांसवर्स हैं। एक प्रकाश वर्ष कितने किलोमीटर के बराबर होता है? नौ दशमलव चार छः गुणा दस की घात बारह के बराबर। डॉपलर प्रभाव किस क्षेत्र से संबंधित है? ध्वनि के क्षेत्र से। मेंडल का नियम संबंधित है आनुवांशिकता से। स्टील पर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन। क्रेस्कोग्राफ नामक यंत्र से क्या मापा जाता है? पौधों के बढ़ने की दर। प्रोटीन किन से मिलकर बने होते हैं? एमिनो अम्लों से। विटामिन सी अम्लीय है या क्षारीय? अम्लीय। कंप्यूटर से संबंधित शब्द कोबोल का अर्थ क्या है? Common business oriented language. खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate. Kelvin पैमाने पर पानी का क्वथनांक कितना होता है? तीन सौ तिहत्तर केल्विन। अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट तापक्रम का मान कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। पृथ्वी की आयु किस विधि से ज्ञात करते हैं? यूरेनियम डेटिंग विधि से। शरीर में रक्ताल्पता की बीमारी को किस नाम से जाना जाता है? एनीमिया। नागासाकी में गिराए गए परमाणु बम में किसका प्रयोग किया गया था? प्लूटोनियम का। सिरके में कौन सा अम्ल होता है? एसिडिक अम्ल। एसिटिक अम्ल। कौन सा कार्बनिक यौगिक सर्वप्रथम संश्लेषित किया गया था? यूरिया। सोडियम की खोज किसने की? हम्फी हम्फ्री डेवी ने। टमाटर के फलों का रंग लाल होता है लाइकोपीन के कारण। क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन किस परिवार के तत्व हैं? ये हैं हेलोजन परिवार के तत्व।
बिजली के चमकने के दौरान हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग किसमें परिवर्तित हो जाता है? नाइट्रोजन ऑक्साइड में। संकट अवस्था में हमें प्रतिकूल परिस्थिति से निपटने के लिए कौन सी ग्रंथि उत्तरदायी होती है? एड्रीनल ग्रंथि। परमाणु भट्टियों में भारी जल का प्रयोग किया जाता है मंदक के रूप में। गोताखोर समुद्र के अंदर सांस लेने के लिए किन गैसों के मिश्रण का उपयोग करते हैं? हीलियम और ऑक्सीजन के। जूल प्रति सेकेंड किसका मात्रक है? शक्ति या पावर का। गंधक के साथ रबड़ को गर्म करने की क्रिया को क्या कहते हैं? वल्कनीकरण या वल्केनाइजेशन। रेडियो एक्टिवता में बीटा किरणों पर कैसा आवेश होता है? ऋणात्मक। कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोजन फ्लोराइड का। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? 24 कैरेट का। स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है एमाइलेज। जल के प्रवाह में कौन सा नियम लागू होता है? बर्नौली का नियम। हवाई जहाज को बनाने में कौन सा फाइबर का प्रयोग होता है? कार्बन फाइबर का। आर्द्रता बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ता है? ध्वनि का वेग बढ़ जाता है। आंसू में कौन सा एंजाइम होता है? लाइसोजाइम। किसी वस्तु का वेग दुगना करने पर उसकी गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है। किसकी कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है? घर्षण की कमी के कारण। यदि वायुमंडल ना हो तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा? दिन की लंबाई कम हो जाएगी। किसके कारण खुले में रखा दूध कुछ देर बाद खट्टा हो जाता है? लैक्टिक अम्ल के कारण। अभ्रक ऊष्मा और विद्युत के लिए क्रमशः होता है सुचालक और कुचालक। ऊष्मा के लिए क्या होता है? सुचालक। और विद्युत के लिए क्या होता है? कुचालक। अत्यंत निम्न ताप पर भौतिकी के अध्ययन को क्या कहते हैं? क्रायोजेनिक्स या निम्न तापिकी। जब दो हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक की रचना करते हैं तो उनमें उनमें कौन सी अभिक्रिया होती है? नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फ्यूजन की अभिक्रिया। हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसों की बाह्य कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? आठ। हीलियम में कितने होते हैं? दो। किस गैस में सड़े अंडे की गंध आती है? हाइड्रोजन सल्फाइड में। तंत्रिका तंत्र की इकाई क्या है? न्यूरॉन।
लौंग के तेल का प्रमुख घटक जो दांत का दर्द दूर करने में प्रयुक्त होता है उसे कहते हैं यूरेनॉल। हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप हैं? कार्बन के। आइकोनोग्राफी के अंतर्गत किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है? इस शाखा के अंतर्गत मूर्ति एवं प्रतिमाओं का अध्ययन किया जाता है। जल में प्रकाश का वेग क्या होता है? दो लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर पर सेकेंड या दो दशमलव दो दो पाँच इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड। पारसेक किसका मात्रक है? दूरी का। एक पारसेक बराबर होता है तीन दशमलव जीरो नौ गुणा दस की घात सोलह मीटर। कोशिका का ऊर्जा गृह माइटोकॉन्ड्रिया को सर्वप्रथम किसने नाम दिया? सी वेंडा ने अठारह सौ अट्ठानबे में। विटामिन ए का संग्रह किस अंग में होता है? यकृत लीवर में। जीवाणु को किन कारणों से एक पादप माना गया है? कोशिका भित्ति की उपस्थिति के कारण। मधुमक्खी की भाषा का अनुवाद करने वाला वैज्ञानिक कौन था जिसे नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Karl von Frisch। किस विटामिन की कमी से सूखा रोग होता है? Vitamin D. Cod liver oil किस विटामिन का प्रचुर स्रोत है? विटामिन ए तथा विटामिन डी। जेट इंजन की कार्यप्रणाली किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है? संवेग के संरक्षण पर। जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया? डब्ल्यू जॉनसन ने। कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाला आईसी चिप किसका बना होता है? सिलिकॉन का। भारत में सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में। यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष है? निकट दृष्टि दोष या मायोपिया। पौधे के किस भाग में प्रायः परागकणों का निर्माण होता है? फूल में। एक इंच में कितने मिलीमीटर होते हैं? पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर। एलपीजी का पूरा नाम क्या है? Liquefied petroleum gas. लाल, हरा, लाल, नारंगी, पीले और हरे रंग के प्रकाश के फोटोन में सबसे अधिक ऊर्जा किसमें होगी? हरे रंग के फोटोन में। मैमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? स्तनधारियों का। ओजोन गैस में किस तरह की गंध आती है? सड़ी मछली की तरह। बोरेक्स रासायनिक दृष्टि से है सोडियम टेट्रा बोरेट। मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? मैगट। बरगद के पेड़ के नीचे लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती हैं? प्रॉप रूट्स या सहायक जड़ें।
हाइड्रोपोनिक्स क्या है? इसमें पौधों को मिट्टी के बिना केवल पानी और पोषक तत्वों से उगाया जाता है। फार्माकोग्नोसी में अध्ययन किया जाता है औषधीय पौधों का। तारों और सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन। रेशम का कीड़ा अपने भोजन के लिए किस पेड़ की पत्तियों का प्रयोग करता है? सहतूत या मलबरी। खाद्य तेल किस प्रक्रिया से वनस्पति घी में बदला जाता है? हाइड्रोजनीकरण की प्रक्रिया से। ध्रुवण किस प्रकार की तरंगों का गुण है? अनुप्रस्थ तरंगों का। धातुओं के विद्युत सुचालक होने का कारण क्या है? उनमें अधिक संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति। कौन सी धातु मजबूती में स्टील के बराबर परंतु भार में लगभग आधी होती है? टाइटेनियम। सोने के आभूषण बनाने के लिए सोने में कौन सी धातु मिलाई जाती है? तांबा। अम्लीय मृदा को सुधारने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? चूने का। किस अंग की गड़बड़ी से मधुमेह की बीमारी होने की संभावना है? अग्न्याशय। पॉजिट्रॉन की खोज कब और किसने की? 1932 में एंडरसन ने। किस प्रकार के लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है? पिटवा या रॉट आयरन। वाटर गैस किन दो गैसों का मिश्रण है? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का। कोलाइटिस रोग में प्रभावित होने वाला अंग है छोटी आंत व बड़ी आंत। बड़ी आंत इसमें ज़्यादा प्रभावित होती है। कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को कौन सा रंग प्रदान करता है? गहरा नीला। डेनियल सेल में प्रयुक्त होने वाली धातु है तांबा व जस्ता। नीले लिटमस पत्र को लाल में कौन परिवर्तित करता है? एसिड। मानव रक्त में पाया जाने वाला स्कंदन रोधी क्या है या एंटीकोगुलेंट क्या है? हिपैरिन। प्लवन करती हुई वस्तु का भार होता है शून्य। जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी क्या है? वायरस। केंद्रक की खोज किसने की? रॉबर्ट ब्राउन ने। डाइस्टेज एंजाइम किसका पाचन करती है? स्टार्च का। गन मेटल के संघटक तत्व हैं तांबा, टिन और जस्ता। सबसे बड़ा फूल किस पौधे का है? रिफ्लेशिया का। एक्सोबायोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? अन्य ग्रहों पर जीवन का। हमें थकान क्यों महसूस होती है?
पेशियों में लैक्टिक अम्ल के कारण। काला ज्वर नामक बीमारी का संक्रमण किसके द्वारा होता है? सैंड फ्लाई के द्वारा या सिकता मक्खी भी इसको हम बोलते हैं। ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या मतलब होता है? वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि से ताप में वृद्धि। लेजर किसका संक्षिप्त रूप है? Light amplification by stimulated emission of radiation. Ozone gas किस मंडल से संबंधित है? स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल से। टेस्ला किसका मात्रक है? फ्लक्स घनत्व का। ऑस्टियोपोरोसिस की बीमारी किसे प्रभावित करती है? हड्डियों को। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? एथिलीन व एसिटिलीन। लोहा पौधों में क्या भूमिका निभाता है? ऑक्सीजन का स्थानांतरण एवं क्लोरोफिल तथा प्रोटीन के निर्माण में सहायक। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन या एमाइलेज। डीएनए का आनुवांशिक कोड किस वैज्ञानिक ने किस वर्ष ज्ञात किया? डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने 1965 में। किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहते हैं? लाइसोसोम को। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने। एक हरी पत्ती अंधेरे कमरे में रखकर लाल प्रकाश से प्रकाशित की जाती है, पत्ती कैसी दिखाई देगी? काली। ट्रांसफार्मर का क्रोड किस धातु का बना होता है? नर्म लोहे का। पेसमेकर किसकी गति को सामान्य बनाने के लिए लगाया जाता है? हृदय की। हृदय संबंधी असामान्यताओं का पता लगाया जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के द्वारा या ईसीजी के द्वारा। रेबीज नामक रोग से मनुष्य का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तंत्रिका तंत्र। पाचन की दृष्टि से आहार नाल का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? छोटी आंत। शरीर के किस भाग द्वारा ताप का नियंत्रण किया जाता है? त्वचा द्वारा। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवधारियों और उनके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है, पारिस्थितिकी विज्ञान। ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? कंकाल तंत्र। किसी वस्तु को पानी में डालने पर उसका वजन कम लगने लगता है उत्प्लावन बल के कारण।
कवकों की कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है? काइटिन की। प्याज किस वानस्पतिक कुल से संबंधित है? लिलिएसी। हृदय पेशियों को किस धमनी द्वारा रक्त पहुंचाया जाता है? कोरोनरी धमनी के द्वारा। शरीर के संतुलन के लिए मस्तिष्क का कौन सा भाग उत्तरदायी है? सेरिबेलम। खुर, नाखून, दांत किस प्रकार के कंकाल के उदाहरण हैं? बाह्य कंकाल। इंसुलिन का कार्य है रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करना। किस रेडियो एक्टिव तत्व का नाम उसके खोजकर्ता देश पोलैंड के नाम पर पड़ा है? पोलोनियम का। नाभिक से निकलने वाली तीन विकिरणों में किसकी वेधन क्षमता सर्वाधिक होती है? गामा किरणों की। किन जीवाणुओं को साइनोबैक्टीरिया के नाम से जाना जाता है? नीले हरे शैवाल। धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? ओराइजा सेटाइवा। अधातु जो प्रकाश को परावर्तित कर सकती है, हीरा। ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? केपलर ने। शुष्क सेल में किस प्रकार की ऊर्जा संग्रहित होती है? रासायनिक। नाभिकीय विकिरण से शरीर का कौन सा अंग सबसे पहले प्रभावित होता है? अस्थिमज्जा या बोन मैरो। सामान्य नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है? 25 सेंटीमीटर। कुष्ठ रोग के जीवाणु की खोज किसने की? हैंसन ने। कोशिका में राइजोबियम का क्या काम होता है? प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना। किस रंग के प्रकाश की किरणों की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण तेज गति से होता है? लाल। जूल किस भौतिक राशि का मात्रक है? कार्य का। टेस्ला किस भौतिक राशि का मात्रक है? चुंबकीय क्षेत्र व फ्लक्स घनत्व का। रिकेट्स रोग किसकी कमी के कारण होता है? Vitamin D. Thiamine B one की कमी से कौन सा रोग होता है? Very very. सिरका किसका वाणिज्यिक नाम है? एसिटिक अम्ल का। अपमार्जक मिलाने से पानी के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? घट जाता है। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? आइसोप्रीन का। बार किसका मात्रक है? वायुमंडलीय दाब का। गैलेना किसका अयस्क है? सीसे का। कौन सा यौगिक ऑयल ऑफ विंटरग्रीन के नाम से जाना जाता है? मेथिल सैलिसिलेट। सिनेबार किसका अयस्क है? पारे का।
कीमोथेरेपी क्या है? रासायनिक पदार्थों के उपयोग से रोग की चिकित्सा। ज्योति फ्लक्स का मात्रक है ल्यूमेन। कार्बोनिक अम्ल का रासायनिक नाम क्या है? फिनोल। न्यूटन की गति का प्रथम नियम और किस नाम से जाना जाता है? जड़त्व का नियम। कार्नेलाइट किसका अयस्क है? मैग्नीशियम का। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमिन। कंजक्टिविटी शरीर के किस अंग का रोग है? आंख का। अग्निशमन यंत्रों में भरा सोडियम कार्बोनेट घोल किससे अभिक्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है? गंधक के अम्ल से। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री का नाम राकेश शर्मा, 2 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को। केंद्रीय शुष्क जोन अनुसंधान संस्थान C A Z R I कहाँ है? जोधपुर, राजस्थान में। जीवों के क्लोन तैयार करने की वैज्ञानिक पद्धति का नाम क्या है? क्लोनिंग। प्रकाश के ध्रुवीकरण प्रभाव का पता लगाने वाले भारतीय वैज्ञानिक का नाम क्या है? C V Raman. AIIMS का संक्षिप्त रूप क्या है? All India Institute of Medical Sciences. जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता की कमी होती है तो सांस की गति बढ़ जाती है। रेडियो का आविष्कार किसने किया? जी मार्कोनी ने। माइक्रोबायोलॉजी संबंधित है अति सूक्ष्म जीवों के अध्ययन से। धुले हुए कपड़े, धुले हुए सफ़ेद कपड़ों में नील लगाने से वे अधिक सफ़ेद व चमकीले हो जाते हैं। इसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। कोशिका की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने। अपश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है 20 हर्ट्ज से कम। श्वेत रक्त कणिकाओं का प्रमुख काम क्या है? रोगों से रक्षा करना। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? विटामिन के। मेथिल एल्कोहल का रासायनिक सूत्र है सी एच थ्री ओ एच। बीमारी सार्स की फुल फॉर्म क्या है? Severe acute respiratory syndrome. Antigen क्या होते हैं? एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक। यूजीनिक्स किसके अध्ययन का विज्ञान है? मानवों के आनुवंशिक अध्ययन का। वसा का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? लाइपेज।
जीव द्रव्य सिद्धांत की खोज किस वैज्ञानिक ने की? सूल्ज ने 1861 में। यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? वृक्क, किडनी या गुर्दे के द्वारा। वर्गीकरण से संबंधित शाखा है टैक्सोनॉमी। वैद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की? ओस्टेड ने। एंथ्रोपोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? मानवों के व्यवहार का अध्ययन। गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या है? बेंजीन हेक्साक्लोराइड। संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? बल के। बड़ी आंत का पहला भाग क्या कहलाता है? कोलोन। दूध को दही में कौन सा एंजाइम परिवर्तित करता है? रेनिन। यकृत उत्सर्जन क्रिया में किस प्रकार सहायता करता है? अमोनिया को यूरिया में बदलकर। तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण उनकी परमाणु संख्या के आवर्तकाल होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया? यह नियम प्रतिपादित किया है मोस्ले ने। आवर्त सारणी के चतुर्थ आवर्त में कितने तत्व होते हैं? अठारह। आंख के किस भाग द्वारा आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा नियंत्रित की जाती है? आइरिस। कॉकरोच किस समूह का प्रतिनिधित्व करता है? ऑर्थोपोडा का। कट जाने पर रक्त का लगातार बहना एवं उसका थक्का न जमना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? विटामिन के। पौधों में ऊर्जा स्थानांतरण के लिए किस पोषक तत्व की उपस्थिति अनिवार्य होती है? फास्फोरस की। रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? Magnesium hydroxide. किसकी उपस्थिति के कारण पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर पाया जाता है? कोशिका भित्ति के कारण। किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? वसा के साथ। सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाली एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या मिलाकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है? मरकेप्टॉन। वर्णांधता किन रंगों के लिए होती है? कलर ब्लाइंडनेस, लाल व हरा के लिए। मैग्नीफाइंग ग्लास के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? कम फोकस दूरी के उत्तल लेंस का। जीरोफ्थैल्मिया शरीर के किस अंग से संबंधित है? आंखों से। रेबीज की बीमारी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? हाइड्रोफोबिया। श्यानता का एसआई मात्रक है पॉइज। वायुमंडल की अनुपस्थिति में पृथ्वी से आकाश किस रंग का दिखाई देगा? काला। परमाणु में प्रोटॉन कहाँ स्थित होते हैं? नाभिक के भीतर।
पत्तियों का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? क्लोरोफिल। जल के अंदर वायु का बुलबुला किस प्रकार के लेंस का कार्य करता है? अवतल। कांच का ला, कांच का लाल रंग क्या मिलाकर प्राप्त होता है? क्यूप्रस लवण। प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करता है? ट्रिप्सिन। मॉर्फिन पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? पुष्पकली से। किस भारतीय सैटेलाइट को कल्पना चावला की स्मृति में कल्पना एक नाम दिया गया है? मैटसेट वन को। प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। एड्स में मानव शरीर का कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? प्रतिरक्षा तंत्र। रासायनिक तत्वों को संकेतों के रूप में व्यक्त करने का पहला प्रयास किसने किया? वर्जिलियस ने। हेनरी किस भौतिक राशि का मात्रक है? प्रेरणा गुणांक का। कैलामिन किसका अयस्क है? जिंक का। लोहे पर जंग लगना कौन सी क्रिया है? ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन। आरएस फैक्टर के खोजकर्ता हैं लैंड स्टीनर। अंडे का बाह्य खोल किसका बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का। तंबाकू में उपस्थित हानिकारक पदार्थ हैं निकोटीन। कौन सा विटामिन घाव भरने में सहायक है? Vitamin C. Oral rehydration विलयन या ओआरएस को किस रोग में प्रयोग करने की सलाह दी जाती है? दस्त में। यदि कोई वस्तु आपतित प्रकाश के सभी रंगों का अवशोषण कर लेती है तो कैसी दिखाई देगी? काली। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? आठ मिनट सोलह दशमलव छः सेकेंड। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पक जाता है? अंदर दाब बढ़ने से पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। हृदय एक झिल्ली से ढका होता है, उसे क्या कहते हैं? पेरिकार्डियम। निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना के सामने। हरा कसीस का रासायनिक नाम क्या है? Ferric sulphate. यदि माता का रक्त समूह ए तथा पिता का रक्त समूह बी है तो संतान में कौन सा रक्त समूह होगा? ए, बी, ए बी व ओ, ये सारे के सारे रक्त समूह हो सकते हैं। प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? क्वाशियोरकर। क्लोरोफिल में कौन सी धातु उपस्थित होती है? मैग्नीशियम।
यदि पृथ्वी और अंतरिक्ष के बीच वायुमंडल को हटा दिया जाए तो आसमान कैसा दिखाई देगा? काला। डीजल इंजन में ज्वलन किससे उत्पन्न किया जाता है? ईंधन के संपीड़न या कंप्रेशन से। दमा के रोगी को वायु के स्थान पर क्या दिया जाता है? हीलियम और ऑक्सीजन। नेफ्रोलॉजी का संबंध किस अंग से है? किडनी से। कंप्यूटर में प्रोग्रामन हेतु विकसित सर्वप्रथम भाषा कौन सी थी? फोर्ट्रान। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस कहाँ स्थित होती है? कान में। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से निकलता है? एड्रीनल। ऑस्ट्रोमलेशिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin D. लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण के लिए किसकी उपस्थिति अनिवार्य है? Folic acid. सुअर के कच्चे मांस को खाने से कौन सी बीमारी होती है? ट्राइकिनोसिस। वॉशिंग मशीन की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर कार्य करती है? अपकेंद्रण सिद्धांत पर। मोमबत्ती का जलना किस प्रकार का परिवर्तन है? रासायनिक। विद्युत परिपथ में विद्युत धारा को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? गैल्वेनोमीटर। सीमेंट मिश्रण होता है कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट का। क्लोरोफॉर्म का रासायनिक नाम है ट्राइक्लोरोमीथेन। चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? फॉलिक अम्ल। मतदान के समय मतदाताओं की उंगली पर एक विशेष प्रकार की स्याही का प्रयोग किया जाता है, जिसका निशान काफ़ी लंबे समय तक रहता है। इस स्याही में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? Silver nitrate. Antarctica में भारत ने अपना पहला वैज्ञानिक केंद्र दक्षिण गंगोत्री किस वर्ष स्थापित किया था? उन्नीस सौ चौरासी में। ऑर्गन, नियोन, क्रिप्टॉन, जीनॉन और रेडॉन किस प्रकार की गैसें हैं? अक्रिय या निष्क्रिय गैसें। दो समतल दर्पण परस्पर 60 डिग्री के झुकाव पर रखे हैं। यदि उनके बीच कोई वस्तु रखी जाए तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे? पाँच प्रतिबिंब। ध्वनि मापने की इकाई है डेसिबल। कंप्यूटर में आईसी का अर्थ होता है integrated circuit. Hepatitis B virus शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? यकृत को। स्पॉन्डिलाइटिस बीमारी प्रभावित करती है मेरुदंड को। उत्तेजित भीड़ को तितर बितर करने में पुलिस द्वारा प्रयोग की जाने वाली अश्रु गैस क्या होती है? अमोनिया।
कंप्यूटर से संबंधित शब्द सीडी की फुल फॉर्म क्या है? Compact disc. शरीर में जल के नियंत्रण की क्रिया क्या कहलाती है? Osmo regulation. शीतल पेयों, अचार एवं मुरब्बा के परिरक्षण के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? Sodium benzoate. Doctor Homi Jehangir Bhabha का नाम विज्ञान के किस क्षेत्र से जुड़ा है? परमाणु विज्ञान। आवर्त सारणी में निष्क्रिय गैसों को किस वर्ग में रखा गया है? शून्य वर्ग में। किस रोग से पीड़ित व्यक्ति सैकरिन का प्रयोग करते हैं? मधुमेह। विद्युत मस्तिष्क लेख या ईईजी इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम का प्रयोग किसके कार्य का पता लगाने के लिए किया जाता है? मस्तिष्क के। खेतों की उपजाऊ मिट्टी वायु द्वारा उड़ाकर अथवा वर्षा के जल में बहकर बहकर किसी स्थान विशेष से हटकर अन्य स्थानों पर चली जाती है, यह घटना कहलाती है सोयल इरोजन या मिट्टी का अपवर्धन। द्विनाम पद्धति के अंतर्गत पौधों का नाम दो भागों में व्यक्त किया जाता है। प्रथम भाग प्रजातीय जेनेरिक नाम तथा द्वितीय भाग जातीय स्पेसीज नाम प्रदर्शित करता है। इस पद, इस पद्धति का प्रतिपादन किसने किया? इसका प्रतिपादन किया है कैरोलस लीनियस ने। घड़ी में चाबी देने का उद्देश्य है उसमें ऊर्जा का भंडारण करना। यह ऊर्जा होती है स्थितिज ऊर्जा। वोरलोक पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? कृषि विज्ञान के क्षेत्र में। पोजिट्रॉन किसका प्रतिकरण है? पार्टी, एंटी पार्टिकल है। इलेक्ट्रॉन का। हवाई जहाज़ में ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? नारंगी। शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने से शक्कर की विलेयता बढ़ती है। परम शून्य ताप पर अणु की गति पर क्या प्रभाव पड़ता है? अणु की गति शून्य हो जाती है। कोणीय त्वरण का एसआई मात्रक होता है रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। पृथ्वी के अंदर जाने पर किसी वस्तु के भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? वस्तु का भार घटता है। बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं में क्या परिवर्तन होता है? संख्या बढ़ जाती है। इनकी संख्या क्या होती है? बढ़ जाती है। साबुन क्या है? वसा अम्लों का सोडियम लवण। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक है वेबर पर मीटर स्क्वायर या टेस्ला।
ट्यूबलाइट से हरा प्रकाश प्राप्त करने के लिए क्या प्रयुक्त होता है? जिंक सिलिकेट। लोहे का क्यूरी ताप होता है 770 डिग्री सेल्सियस। फ्लेवो, फ्लेवोनॉइड्स किस विटामिन का रासायनिक नाम है? Vitamin P. टाइफाइड नामक रोग होता है साल्मोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु से। संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? आरोपित बल के। आदर्श वोल्टामीटर का प्रतिरोध कितना होता है? अनंत। ट्रांजिस्टर में अर्धचालक के रूप में प्रयुक्त होता है जर्मेनियम। प्रकाश के किस रंग की तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है? लाल रंग की। फ्लोरोसेंट ट्यूब या प्रतिदीप्त बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? मरकरी, नियॉन, ऑर्गन और क्रिप्टॉन। अल्फा केराटिन नामक प्रोटीन शरीर में कहाँ उपस्थित होता है? त्वचा, बाल और नाखूनों में। ऐसी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है जो निष्क्रिय रूप से हार्मोन्स का स्रावण करती है? ये ग्रंथि है थायराइड। राइनाइटिस नामक रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? नाक। यदि नीचे उतरते समय लिफ्ट का त्वरण गुरुत्वीय त्वरण से अधिक हो जाए तो लिफ्ट में सवार व्यक्ति पर क्या क्रिया होगी? तो लिफ्ट में सवार व्यक्ति जो है सतह से उठकर छत पर जा लगेगा। सूर्य के प्रकाश में नीले तथा लाल रंग में किसका प्रकीर्णन अधिक होता है? नीले रंग का। लाल और हरे रंग को मिलाने पर कौन सा रंग बनता है? पीला। मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग है जो श्वसन क्रिया, हृदय गति और सं, और रक्त संचार को नियंत्रित करता है? Medulla oblongata. कैल्शियम कार्बाइड की पानी के साथ अभिक्रिया द्वारा कौन सी गैस निकलती है? एसिटिलीन। मानव के आंतरिक अंगों के निरीक्षण के लिए एंडोस्कोपी यंत्र के निर्माण में कौन सा कांच प्रयोग किया जाता है? Optical fibre. 100 डिग्री सेल्सियस के उबलते हुए जल की अपेक्षा 100 डिग्री सेल्सियस की भाप से हाथ अधिक जलता है। क्यों? क्योंकि भाप की गुप्त ऊष्मा पानी की गुप्त ऊष्मा से अधिक होती है। त्रिविमीय फिल्मों को देखने के लिए किस प्रकार का चश्मा लगाया जाता है? पोलेराइड ग्लास युक्त। भारी जल डी टू ओ का क्वथनांक होता है 101.42 डिग्री सेल्सियस। विरंजक चूर्ण का सूत्र है, ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र है C A O C A O C L two. Anemometer से मापा जाता है वायु की गति। एक वाइट बराबर होता है आठ विट्स के। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? Sodium chloride.
कोशिका के अंदर सूचना का प्रवाह किसके द्वारा होता है? आरएनए। महासागरीय जल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण कौन सा है? Sodium chloride. जल की सतह पर बहने वाले तेल की पतली परत में दिखने वाले बहुत रंगों का क्या कारण है? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। बेरी बेरी रोग द्वारा शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तंत्रिका तंत्र। रडार का प्रयोग है रेडियो तरंगों से पदार्थों की उपस्थिति और स्थान निर्धारण करना। एक अश्वशक्ति बराबर होता है 746 वाट के। जैविक सिस्टम में रासायनिक प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ है एंजाइम। भिन्न भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच आकर्षण को क्या कहते हैं? आसंजक बल। भूकंप मापी यंत्र है सीस्मोग्राफ। पानी का द्रवणांक या गलनांक और हिमांक दोनों क्या हैं? गलनांक और हिमांक दोनों क्या हैं? तो ये हैं ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। विषाणु की खोज किसने की? इवोनोस्की। रक्त वर्णांधता या कलर ब्लाइंडनेस कैसा रोग है? वंशानुगत। एक किलो वाइट बराबर होता है एक हज़ार चौबीस वाइट्स के। ए एल यू की फुल फॉर्म है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। थैलीसीमिया के रोगी के शरीर में किसके संश्लेषण की क्षमता नहीं होती है? हीमोग्लोबिन। वेल्डिंग में किन गैसों के मिश्रण का प्रयोग किया जाता है? ऑक्सीजन और एसिटिलीन। सिनेबार किसका अयस्क है? पारे का, मरकरी का। कंप्यूटर का जनक है चार्ल्स बेबेज। मानव शरीर में मास्टर अंतःस्रावी ग्रंथि है पिट्यूटरी। फैदोमीटर से मापते हैं समुद्र की गहराई। किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं होता है? ओ में। कांच को गहरा नीला रंग किससे मिलता है? कोबाल्ट ऑक्साइड से। डेंगू ज्वर का कारण है वायरस। थैलीसीमिया एक वंशानुगत रोग है, यह किसको प्रभावित करता है? रक्त को। काला ज्वर का संचार किससे होता है? सिकता मच्छी या सैंडफ्लाई से। दिल के दौरे का कारण है हृदय तक रक्त की आपूर्ति की कमी। पायरिया मानव शरीर के कौन से अंग को प्रभावित करता है? दांत और मसूड़ों को। प्रोटोजोआ के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद है? एमिलेस। दांतों के क्षय को रोकने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में क्या होता है? फ्लोराइड। मिनीमाता रोग किसके द्वारा पानी के प्रदूषण से फैलता है? पारा के द्वारा।
किस एंजाइम की उपस्थिति के कारण एचआईवी अपना आकार अक्सर बदल देता है? रिवर्स ट्रांस ट्रांसक्रिप्टेस। इस एंजाइम की उपस्थिति के कारण एचआईवी अपना आधार आकार बदलता रहता है। ब्लड कैंसर को किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकेमिया। एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? एड्स की। एड्स की। विडाल टेस्ट किसके निदान के लिए प्रयुक्त किया जाता है? टाइफाइड। घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। यह किस क्षेत्र में व्याप्त हो सकता है? पहाड़ी क्षेत्र में। कोशिकीय श्वसन कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने और कब की? अल्टमैन ने अठारह सौ छियासी में। और इसको जो नाम दिया है माइटोकॉन्ड्रिया, इसको नाम दिया था सी वेंडा ने। डीएनए का पहला पात्र विश्लेषण किसने किया? आर्थर कॉर्नबर्ग ने। टॉक्सिकोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? विषों के। कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। प्रतिजन क्या होता है? प्रतिरक्षी निर्माण के लिए उद्दीपन या उत्प्रेरक। सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव है अमीबा। जीवाणु कोशिका में सूत्रकणिका की संख्या होती है शून्य। ज्ञात सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव है माइकोप्लाज्मा। कोशिकाओं में तुरंत ऊर्जा उत्पादन के लिए हमें क्या लेना चाहिए? ग्लूकोज। गाजर का रंग किसकी मौजूदगी के कारण लाल होता है? कैरोटीन। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। प्रोकैरियोटिक कोशिका में क्या नहीं होता है? नाभिक। पैनक्रियास की कोशिकाओं, कोशिकाएं जो इंसुलिन उत्पन्न करती हैं क्या कहलाती हैं? Islets of Langerhans. Chlorophyll को सर्वप्रथम पृथक और नामित करने वाले वैज्ञानिक थे केवंतु और पेलेटियर। कौन सा जीव कोशिका सिद्धांत के अनुरूप नहीं है? वायरस। अंतःद्रव्य जालिका की सतह किसकी उपस्थिति के कारण खुरदरी होती है? राइबोसोम। पौधों में कितने प्रकार के ऊतक होते हैं? तीन, त्वचीय ऊतक, ग्राउंड ऊतक और संवहन ऊतक। एक कोशिकीय जीव कैसे प्रजनन करते हैं? कोशिका विभाजन द्वारा। डीएनए की फुल फॉर्म क्या है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। जीवित कोशिकाओं के लिए प्रोटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग करने वाले पहले वैज्ञानिक हैं पुरकिंजे। लाइसोसोम, जिसको कि आत्मघाती थैली के रूप में भी जाना जाता है, में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? Hydrolytic enzyme. ATP की फुल फॉर्म क्या है? Adenosine triphosphate.
एक इमारत में ईंटें जीवों में कोशिकाओं के समान हैं, क्योंकि ईंटें जो हैं इमारत की नींव रखती हैं और कोशिकाएं एक जीव की नींव रखती हैं। जब एक कार की गति दोगुनी कर दी जाती है तब उसको उतनी ही दूरी में रोकने के लिए ब्रेक बल कितना होगा? चार गुना। जब एक धातु की अंगूठी या छल्ले को गर्म किया जाता है तब उसके छिद्र का क्या होता है? वह फैल जाता है। यदि एक केशिका के व्यास को दोगुना किया जाए तो उसके भीतर के पानी का उठाव होगा आधा। पानी की सतह पर रखी गई लोहे की सुई उस पर तैरती है क्यों? उसके पृष्ठ तनाव के कारण। रॉकेट को अंतरिक्ष में छोड़ने के लिए न्यूनतम पलायन वेग की आवश्यकता होती है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड। कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने भार के बराबर। पानी के पानी के किसी द्रव्यमान को ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने से उसके आयतन में घटने के बाद वृद्धि होगी। ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से चार डिग्री सेल्सियस तक जल को गर्म करने पर उसका आयतन घटता है और उसका घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है। जब बर्फ के दो घनों को एक दूसरे के ऊपर दबाया जाता है तो उनके मिलकर एक हो जाने का कारण क्या है? सहसंयोजक आकर्षण। बॉल को कैच करते समय एक क्रिकेट खिलाड़ी निम्नलिखित में से किसको कम करने के लिए अपना हाथ नीचे कर लेते हैं? आवेग को। यदि वायुदाब मापी यंत्र बैरोमीटर की रीडिंग अचानक से गिरने लग जाए तो इससे संकेत मिलता है कि मौसम अत्यधिक तूफानी होगा। जब बस अचानक मुड़ती है तब बस में खड़ा यात्री बाहर की ओर गिरता है, इसका कारण है गति का जड़त्व। लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ता है क्यों? केशिकत्व के कारण। तेल की बूंदें पानी पर फैल जाती हैं क्योंकि तेल का पृष्ठ तनाव पानी से बहुत कम होता है। पिक्नो पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? घनत्व को। हाइड्रोजन का गुब्बारा ऊपर की ओर उड़ता है क्योंकि गुब्बारे का वजन उसके द्वारा विस्थापित वायु के वजन से कम होता है। यदि किसी स्थान के तापमान में सहसा वृद्धि हो, हो तो आपेक्षिक आर्द्रता घटती है। न्यू, न्यूटन का पहला गति नियम संकल संकल्पना देता है जड़त्व की। पर्वतीय स्थलों में सर्दियों में अक्सर पानी के पाइप फट जाते हैं क्यों? पाइप के अंदर वाला पानी हिमीकृत होकर फैलता है और पाइप फट जाते हैं।
पैराशूट धीरे धीरे नीचे आता है, जबकि उसी ऊंचाई से फेंका गया पत्थर तेजी से नीचे गिरता है। क्यों? पैराशूट के पृष्ठ का क्षेत्रफल ज़्यादा होने से वायु का प्रतिरोध अधिक करता है। तेज गति से जा रही खुली कार में बैठा एक बालक गेंद को हवा में सीधा ऊपर फेंकता है, गेंद गिरती है उसके पीछे। पानी से निकालने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, क्यों? पृष्ठ तनाव के कारण। ज़्यादा ऊंचाई पर सांस लेने में कठिनाई क्यों होती है? वायु के कम दबाव के कारण। प्रकृति में सबसे सशक्त बल है नाभिकीय बल। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चांद पर ले जाया जाए तो भार बदल जाता है, परंतु द्रव्यमान उतना ही रहता है। पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का कारण है प्रतिक्रिया बल। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम होती है ध्रुवों पर। जब कोई जहाज नदी से समुद्र में प्रवेश करता है तो वह थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। पावली का अपवर्जन नियम क्या है? परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम नंबर सर्वसम या समान नहीं होते हैं। जब दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षा में होते हैं तो उसमें क्या पाया जाता है? विपरीत चक्रण। परमाणु के न्यूक्लियस में पाए जाने वाले मूल कण हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? जॉन डाल्टन ने। हाइड्रोजन के एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? शून्य। परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया? रदरफोर्ड ने। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तीन। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। द्रव्यमान संख्या किसका योग है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। स्पंज क्या है? समुद्री जीव। केकड़े के कितने पैर होते हैं? दस। ध्वनि को आंखों के रूप में प्रयोग करने वाला प्राणी है चमगादड़। ऊंट मरुस्थलीय प्राणी है जो कई दिनों तक पानी के बिना रह सकता है। क्यों? वसा के ऑक्सीकरण द्वारा शरीर में पानी बन जाता है। ऐसी कौन सी मछली है जिसमें अस्थिपंजर बिल्कुल नहीं होता है? सिल्वर फिश। किसी पेड़ की लगभग सही आयु ज्ञात की जाती है तने में वलयों की संख्या गिनकर। सबसे ऊंचा पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। किसान का मित्र किसे कहते हैं? केचुए को। च्युइंगम बनाई जाती है लेटेक्स से।
सबसे बड़ा स्तनधारी है व्हेल। कौन सा भाग हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है? दूसरा कृंतक। सबसे छोटा पक्षी है गुंजन या हमिंग बर्ड। शिकार परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ तथा डॉल्फिन किस परिघटना का प्रयोग करते हैं? प्रतिध्वनि निर्धारण। घास का सबसे ऊंचा और सबसे मोटा प्रकार है बांस। कौन सा पौधा कीट पकड़ता है? नेपेंथेस। इसको पटघरनी या पिचर प्लांट भी कहते हैं। बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? डंक में। पृथ्वी के अपमार्जक कौन है? जीवाणु और कवक। समुद्र के जल को किस प्रक्रिया द्वारा शुद्ध किया जाता है? आसवन प्रक्रिया या आसवन विधि द्वारा। दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र होता है उसके पैरों के आगे। एक कागज का टुकड़ा और एक क्रिकेट बॉल एक ही ऊंचाई से गिराए जाएं तो किस परिस्थिति में दोनों एक साथ पृष्ठ पर पहुंचेंगे? निर्वात की परिस्थिति में। स्टील से बनी गोलाकार गेंद को मरकरी के पात्र में डालने पर वह मरकरी के पृष्ठ के ऊपर रहेगी। तरल पदार्थ का घनत्व गर्म करने पर कम हो जाता है। वाहनों के टायर क्यों अच्छी प्रकार फुलाए जाते हैं? फिसलन से बचने और न्यूनतम घर्षण हेतु। लाइफ जैकेट का सिद्धांत क्या है? यह व्यक्ति को तैरता रखने के लिए उसके आयतन में वृद्धि कर देती है। जब झूले पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति उस पर खड़ा होता है तो झूले के दोलन की आवृत्ति बढ़ जाती है। पानी की बाल्टी को केवल एक हाथ में ले ले जाने के बजाय दो बाल्टियों को अलग अलग दोनों हाथों में ले जाना आसान होता है, क्योंकि गुरुत्व केंद्र और संतुलन केंद्र पैरों में होता है। पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर घट जाता है। अपमार्जक मतलब डिटर्जेंट। भारी मोटर वाहनों के लिए डीजल तेल अधिक पसंद किया जाता है, क्यों? क्योंकि उसमें अधिक क्षमता होती है और उससे ईंधन की बचत भी होती है। जब वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो द्रव पर क्या प्रभाव पड़ता है? द्रव उबलने लगता है। पक्षियों को बहुत ऊंचाई पर उड़ते समय सांस की परेशानी क्यों नहीं महसूस होती है? क्योंकि उनमें अतिरिक्त वायुकोश होते हैं। बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर। दूध को मथने से क्रीम अलग हो जाने का कारण क्या है? अपकेंद्रीय बल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सके? 45 डिग्री के कोण से।
जब जब हम भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव की ओर जाते हैं तो जी पर क्या प्रभाव पड़ता है? जी का मान बढ़ने लगता है। न्यूटन के प्रथम नियम को कहते हैं जड़त्व का नियम। पीएच स्केल की सीमा या रेंज होती है ज़ीरो से चौदह। इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करने की प्रक्रिया को कहते हैं अपचयन रिडक्शन। इलेक्ट्रॉन को त्यागने की प्रक्रिया कहलाती है ऑक्सीडेशन या ऑक्सीकरण। मृदा एक उदाहरण है विषमांगी मिश्रण का। एक अभिक्रिया में पदार्थ से हाइड्रोजन का ह्रास कहलाता है उपचयन। किसी उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? सात। परमाणु त्रिज्या को व्यक्त करने के लिए सबसे उपयुक्त इकाई कौन सी है? फर्मी। सर्वाधिक विकसित बुद्धि वाला जलीय जीव है शार्क। वास्तविक मछली नहीं है स्टारफिश। अमरवेल है पूर्ण तना परजीवी। पादप और प्राणियों में क्या अंतर होता है? पादपों में स्थानगत वृद्धि होती है, जबकि प्राणियों में चलन होता है। लाइकेन है सहजीवी। किस जंतु में तंत्रिका तंत्र का अभाव होता है? अमीबा। विश्व में सबसे लंबा पौधा कौन सा है? यूकेलिप्टस। अंडे देने वाला स्तनपायी है व्हेल। किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? वर्णी लवक। नाखून, खुर और सींग किस ऊतक के बने होते हैं? केराटिन। वनस्पति जगत में किसको जल स्थलचर या उभयचर कहते हैं? ब्रायोफाइटा को। ऐसा कौन सा जीव है जिसमें रक्त नहीं होता है लेकिन श्वास प्रश्वास लेता है? हाइड्रा। रेंगने और विसर्पण करने वाले कशेरुकी जंतुओं के प्रकार को क्या कहते हैं? सरीसृप या रेप्टाइल। कॉकरोच के लार्वा को क्या कहते हैं? निम्फ। विशालतम अकशेरुकी है मोलस्क या मृद कवची। कान का पर्दा किस प्राणी में नहीं होता है? सांप में। चूना पत्थर के ढांचे बनाने वाले छोटे छोटे समुद्री जीवों को क्या कहते हैं? मूंगा चट्टान। पक्षियों के पंख क्या होते हैं? रूपांतरित अग्र अंग। जोंक मवेशियों पर कैसा बाह्य परजीवी होता है? रक्त पिपासु। वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? लाइकेन। मिट्टी के अपमार्जक कौन होते हैं? शैवाल। ऊतक संवर्धन की अवधारणा किसकी थी? हैबरलैंट। चोंच किससे बनती है? जबड़े से।
मेंढक के वृक्क किस प्रकार के होते हैं? मध्य वृक्क। मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है क्योंकि उसमें होते हैं आवश्यक अमीनो अम्ल। राइजोबियम किसका एक प्रकार है? सहजीवी जीवाणु का। पांच किंगडम वर्गीकरण किसने प्रतिपादित किया था? आर एच व्हिटेकर ने। मशरूम है फंगस या कवक। सब, सबसे जोर से बोल सकने वाला जंतु है नीली व्हेल। इबोला क्या है? वायरस। अंगोरा ऊन किस पशु से प्राप्त किया जाता है? खरगोश से। शल्य प्रक्रिया के बाद जन्म लेने वाला पहला बच्चा कौन था? Julius Caesar. धातुएं सुचालक होती हैं क्यों? क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। शुष्क सेल के एनोड में क्या होता है? जस्ता। वह धातु जो उभयधर्मी ऑक्साइड प्रदान करती है वह है एल्यूमिनियम। यह अम्ल और क्षार दोनों से प्रतिक्रिया करती है। वह तत्व जो मानव शरीर में सर्वाधिक प्रतिशत में पाया जाता है ऑक्सीजन। पृथ्वी की संरचना में सबसे अधिक प्रतिशत किस तत्व का है? ऑक्सीजन का। सौर ऊर्जा के रूपांतरण के लिए कौन से तत्व की आवश्यकता होती है? सिलिकॉन। लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है? पिटवा लोहा या रॉट आयरन। आदमी ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया था? तांबे का। इलेक्ट्रिक हीटर हीटर की कुंडली बनाने में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? नाइक्रोम। उत्कृष्ट उत्कृष्ट धातु को घोलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? एक्वारेजिया या अम्ल रास का। गैस के गुब्बारे में हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि हीलियम गैस अदाह्य है और हाइड्रोजन गैस कैसी है? ज्वलनशील है। माणिक्य, रूबी और नीलम किसके ऑक्साइड हैं? ये हैं एल्यूमिनियम के। भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? हाइड्रोजन को। कौन सी गैस न्यूनतम तापमान पर द्रव में बदल जाती है? हाइड्रोजन। यदि किसी व्यक्ति को बंदूक की गोली लगने पर उसके शरीर से गोली नहीं निकाली जाती है तो किसके कारण उसके शरीर में जहर फैल जाता है? सीसे के कारण। विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त नोबेल गैस है रेडॉन। इटाई इटाई रोग किस धातु की विषाक्तता से होता है? कैडमियम। मोनाजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? थोरियम। सड़कों पर रोशनी के लिए प्रयोग किए जाने वाले पीले बल्बों में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? सोडियम का।
वह कौन सा जीव है जिसमें पादप और जानवर दोनों के लक्षण होते हैं? युगलिना, यहाँ पे एन होगा। किसकी मौजूदगी के कारण पक्षियों और कीटों के पंखों से पानी बह जाता है? मोम। पौधों में खाद्य पदार्थ और अन्य तत्वों का वहन होता है फ्लोएम द्वारा। सर्वाधिक आयु वाला जानवर है कछुआ। मछली से प्राप्त होने वाला कॉड लीवर ऑयल किस विटामिन से समृद्ध होता है? विटामिन डी और विटामिन ई। एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? भूमि पर पहुंचने से ठीक पहले। किसी मनुष्य के लिए नदी के जल की अपेक्षा समुद्र के जल में तैरना अधिक सरल क्यों होता है? समुद्र जल का, समुद्री जल का घनत्व पानी के जल के घनत्व से अधिक होता है। जब कोई दौड़ती हुई कार अचानक रुक जाती है तो यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं, क्यों? गति के जड़त्व के कारण। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? निम्न घनत्व के कारण। बादलों का घनत्व वायु के घनत्व से कम होता है। गैस भरे गुब्बारे का नाखून की तुलना में सुई से फटना आसान क्यों होता है? सुई गुब्बारे पर नाखून की तुलना में अधिक दबाव डालती है। आर्द्र वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है, क्यों? क्योंकि शुष्क वायु का घनत्व नम वायु की तुलना में अधिक होता है। बर्फ को बुरादे में पैक क्यों किया जाता है? बुरादा ऊष्मा का कुचालक होता है। किसी पिंड का वजन पृथ्वी के केंद्र में होता है शून्य। कपड़े धोने की मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? अपकेंद्रीकरण। शरीर का वह भाग जिस पर शरीर का समस्त भार केंद्रित होता है वह किस नाम से जाना जाता है? Centre of mass. कमानीदार तुला किस सिद्धांत पर कार्य करती है? हुक का नियम। ब्रेक लगाने पर वाहन को रोकने वाले बल को क्या कहते हैं? घर्षण बल। यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघलती है तो उस बर्तन में पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई परिवर्तन नहीं होता। खाना पकाते समय एक चुटकी नमक डाल देने से सब्जियां कम समय में पक जाती हैं, क्यों? नमक डालने से जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। गोबर गैस का मुख्य संघटक क्या है? मीथेन। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid. आंतों में प्रोटीनों को अमीनो अम्लों में अपघटित करने में उत्प्रेरक होता है पेप्सिन एंजाइम।
समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ऑन्कोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित है? कैंसर के। एनाटॉमी विज्ञान की एक शाखा है जिसमें अध्ययन किया जाता है जानवरों एवं पौधों की संरचना का। पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी। पादपों के मूल रोमों द्वारा जल किस प्रक्रिया से अवशोषित किया जाता है? परासरण द्वारा। वनस्पति तेलों को संतृप्त वसाओं में परिवर्तित करने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोजन का। ट्यूबरक्लोसिस संक्रमण किसके द्वारा होता है? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के द्वारा। अत्यंत दिशिक कोहेरेंट प्रकाश किरण पुंज कहलाता है लेजर। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरोल। भारत में राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? पुणे में। रात्रि दृष्टि उपकरण नाइट विजन अपरेटस में किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? अवरक्त तरंगों का। बार किस भौतिक राशि का मात्रक है? वायुमंडलीय दाब का। भारी जल का अणुभार कितना होता है? बीस। सूर्य के परितः पृथ्वी की भ्रमण गति कितनी है? उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर पर सेकेंड। कंप्यूटर में डॉस क्या होता है? Disk operating system. सर्वाधिक वैद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन। डेंड्रोलॉजी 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 का संबंध किसके अध्ययन से है? झाड़ियों एवं वृक्षों के अध्ययन से। प्रतिजैविक पेनिसिलिन किससे प्राप्त किया जाता है? कवक से। बर्नौली का सिद्धांत आधारित है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर। कौन सी धातु भविष्य की धातु कहलाती है? Metal of future titanium. Hydrogen का रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है? ट्रिटियम। एपिडेमियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? महामारियों का। वयस्क मनुष्य में कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ छह। मनुष्य मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है सेरिब्रम। क्षय रोग के लिए जैव रोधी प्रयोग किया प्रयोग होता है स्ट्रेप्टोमाइसिन। फ्यूज वायर का प्रयोग किस लिए किया जाता है? अनावश्यक उच्च विद्युत धारा को परिपथ में गुजरने से रोकने के लिए। अत्यधिक घातवर्ध्य धातु है सोना। द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी मिश्रण है मीथेन, ब्यूटेन एवं प्रोपेन का। एलपीजी यानी liquid liquefied petroleum gas. Vikram Sarabhai space centre कहाँ स्थित है? तिरु तिरुवनंतपुरम में।
कौन सा बम केवल जीवित वस्तुओं को प्रभावित करता है, इमारतों को नहीं? न्यूट्रॉन बम। रिफ्लेक्स एक्शन का नियंत्रण कौन करता है? Spinal cord. मनुष्य में ऐच्छिक गतिविधियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? सेरिब्रम के द्वारा। शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? हाइपोथैलेमस में। कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? टायलिन। प्यास प्यास का केंद्र कहाँ होता है? हाइपोथैलेमस में। प्यास का केंद्र। कच्ची चीनी को रंगविहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह है एनिमल चारकोल। कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? रॉबर्ट हुक ने। भारत का पहला परमाणु रिएक्टर है अप्सरा। भारत का पहला टेस्ट ट्यूब बेबी था परखनली बच्चा दुर्गा अग्रवाल। बच्चों का शारीरिक एवं मानसिक विकास अवरुद्ध होता है थायरोक्सिन की कमी के कारण। श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? एक से चार दिन। वह कौन सा पदार्थ है जो चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है? प्रोटीन। ग्लूकोज को इथाइल अल्कोहल में कौन सा एंजाइम बदलता है? जाइमेज। एंजाइम मूल रूप से होते हैं प्रोटीन। कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है? Vitamin D. पीनियल ग्रंथि कहाँ होती है? मस्तिष्क में। नींबू में कौन सा एसिड पाया जाता है? Citric acid. विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत है सिट्रिक फ्रूट्स। शहद में मुख्यतः होता है कार्बोहाइड्रेट। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? प्लीहा या स्प्लीन को। विटामिन बी ट्वेल्व प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? दूध में। लार किसका पाचन करती है? मंड या स्टार्च का। निर्जलीकरण के दौरान आमतौर पर शरीर में किस पदार्थ की कमी होती है? सोडियम क्लोराइड की। मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 206। मानव मस्तिष्क का औसत वजन कितना होता है? एक दशमलव तीन छः के जी अप्रोक्स। शरीर में किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? जांघ की। शरीर का वह कौन सा अंग है जो कभी भी विश्राम नहीं करता? हृदय। गैसों में सबसे भारी गैस कौन सी है? रेडॉन।
मधुमक्खियों का पालन एवं प्रबंधन कहलाता है एपीकल्चर। रक्त के थक्का बनने में सहायक विटामिन है विटामिन के। कैल्शियम एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण कहलाता है सीमेंट। खट्टे फलों में होता है साइट्रिक अम्ल। कार्य की इकाई है जूल। क्लोरोफ्लोरोकार्बन को किस नाम से जाना जाता है? फ्रेओन। एकमात्र अम्ल जो स्वर्ण को घोलता है एक्वारेजिया। आधुनिक परमाणु सिद्धांत का प्रणेता माना जाता है जॉन डाल्टन को। सेब को दांतों से काटने के लिए किस प्रकार के दांतों का उपयोग होता है? कृंतक। आरएनए की फुल फॉर्म है राइबोन्यूक्लिक एसिड। वायुमंडल में उपस्थित कुल गैसों का कितना प्रतिशत नाइट्रोजन है? अठहत्तर प्रतिशत। किसका प्रयोग चिकित्सक रोगियों की जांच में करते हैं? स्टेथोस्कोप का। रक्त शर्करा स्तर को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है इंसुलिन। ठोस से सीधे वाष्प अवस्था में पदार्थ के रूपांतरण को कहा जाता है ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन। चेचक होने का कारण है वायरस। आनुवांशिकता की इकाई है जीन। पानी का अधिकतम घनत्व होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? अवतल लेंस का। सौर प्रणाली में सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है गैनीमीड। शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित रहता है? थायराइड ग्रंथि में। ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करती है? आयाम पर। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। क्रायोजेनिक इंजनों का अनुप्रयोग कहाँ किया जाता है? रॉकेट टेक्नोलॉजी में। रुधिर किस प्रकार का एक ऊतक है? संयोजी ऊतक। कैलकुलस के आविष्कारक हैं आइजैक न्यूटन। शकरकंद किसका रूपांतरण है? जड़ का। एड्स के विषाणु किसे नष्ट कर देते हैं? लिम्फोसाइट्स को। किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? एड्रीनल को। बुद्धि का केंद्र स्थित है सेरिब्रम में, प्रमस्तिष्क में। लाल रक्त कण का निर्माण होता है अस्थिमज्जा या बोन मेरो में। लाल रक्त कणों का जीवन काल 120 दिन का। श्वेत रक्त कण को कहा जाता है ल्यूकोसाइट्स। लाल रक्त कण को कहा जाता है एरिथ्रोसाइट्स। शरीर का ताप नियंत्रित होता है हाइपोथैलेमस ग्रंथि द्वारा। शरीर का ब्लड बैंक कहलाता है स्प्लीन या प्लीहा।
भोजन का पाचन प्रारंभ होता है मुख से। पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है छोटी आंत में। विटामिन ए संचित होता है यकृत या लीवर में। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत या लीवर। सबसे छोटी ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि पिट्यूटरी। मनुष्य में पसलियाँ, पसलियों की संख्या होती है बारह जोड़ी। शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या है छः सौ उनचालीस। मनुष्य का हृदय होता है चार कोष्ठीय। मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या पाई जाती है छियालीस। शरीर का सबसे बड़ा अंग है त्वचा। शरीर में अमीनो अम्लों की संख्या है बाईस। मानव शरीर में प्रतिदिन मूत्र बनता है एक से डेढ़ लीटर लगभग। मानव मूत्र का पीएच होता है छः। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है अट्ठानबे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट या सैंतीस डिग्री सेल्सियस या तीन सौ दस डिग्री केल्विन। मानव शरीर में टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है पैरों में। दांतों और हड्डियों की संरचना के लिए आवश्यक तत्व है कैल्शियम एवं फास्फोरस। जीवित जीवाश्म का उदाहरण है साइकस। मिनी माता रोग किसके कारण होता है? जल में मरकरी के प्रदूषण के कारण। मानव त्वचा का अध्ययन कहलाता है डर्मेटोलॉजी। कीड़ों के अध्ययन करने वाले विज्ञान को कहा जाता है एंटोमोलॉजी। मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? तिल्ली। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन। मानव शरीर में खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? हिपैरिन। रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? लिम्फोसाइट्स के द्वारा। मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में। साबुन के झाग का बुलबुला बनने का कारण है पृष्ठ तनाव। एक बैरल में लगभग कितने लीटर होते हैं? एक सौ उनसठ लीटर। ऊनी कपड़े शरीर को गर्म रखते हैं, क्यों? क्योंकि ऊन ऊष्मा की कुचालक होती है। वह ना तो बाहर की वायु को अंदर आने देती है और ना ही अंदर की वायु को बाहर जाने देती है। सौर विकिरण का जो भाग बिना गर्मी दिए पृथ्वी से परावर्तित हो जाता है कहलाता है धवलता। बस में ड्राइवर के पास लगा दर्पण होता है उत्तल या कॉन्वेक्स। प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था? रोमर ने। फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? केशिका के सिद्धांत पर। सूर्य के, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी तक कैसे पहुंचती है? विकिरण द्वारा।
वायुमंडल के ऊपरी भाग में ओजोन परत हमारी रक्षा किससे करती है? पराबैंगनी किरणों से। कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए प्रयोग किया जाता है ऑक्सैलिक एसिड को। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? जे एल बियर्ड ने। किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? एपिथेलियम ऊतक। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया? कुत्ते को। हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? मीथेन। उड़ने वाली छिपकली का नाम क्या है? ड्रैको। अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? टार्टरिक अम्ल। वह तापमान जिसका पाठ्यांक मान फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमानों पर वही होता है, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस। काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है वे परावर्तित कर देते हैं, वे उसे परावर्तित कर देते हैं। शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है क्यों? पृथ्वी के भीतर तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है। खाना पकाने के बर्तनों के नीचे का बाहरी हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है? काली सतह ऊष्मा की अच्छी अवशोषक होती है। ज़ीरो डिग्री केल्विन किसके बराबर होता है? माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस के। परम शून्य ताप वह स्थिति है जिस पर गैसों में आणविक गति घटने लगती है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? सत्रह मीटर। किस प्राकृतिक संसाधन को काला सोना भी कहते हैं? कोयले को। सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा कौन सा तत्व बहुतायत में पाया जाता है? हीलियम। सिलिकॉन क्या है? अर्धचालक। तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है ब्रोमीन। पानी में नाइट्रोजन आमतौर पर किस रूप में पाई जाती है? नाइट्रेट के। एमआरआई की फुल फॉर्म है मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। पारदर्शी झिल्ली जो आंख को ढकती है यह है कार्निया। सफ़ेद लेटेराइट मिट्टी का रंग सफ़ेद क्यों होता है? केओलिन के कारण। यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है? Uniform resource locator. Vitamin जिसमें नाइट्रोजन होता है विटामिन बी सिक्स। कुनैन नामक दवा किस पौधे से प्राप्त की जाती है? सिनकोना। चिल्ली सॉल्ट पीटर किससे संबंधित है? सोडियम नाइट्रेट से। पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण किया था सी एन बर्नार्ड ने। रेशम कीट पालन का अध्ययन कहलाता है सेरीकल्चर।
मानव त्वचा को रंग देने वाला पदार्थ है मेलेनिन। मत्स्य पालन का अध्ययन कहलाता है पीसीकल्चर। पहली क्लोनित भेड़ का नाम क्या है? डॉली। रेशम तंतु में पाया जाने वाला प्रोटीन है फिब्रोइन। कवकों का अध्ययन कहलाता है माइकोलॉजी। किस विटामिन का भंडारण नहीं किया जा सकता है? विटामिन बी थ्री या नियासिन। लेजर का आविष्कार किसने किया था? थियोडोर मेमन ने। सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया? जकारियस जॉनसन ने। ब्लूटूथ का आविष्कार किसने किया? जाप हार्टसन ने। शैवालों का अध्ययन कहलाता है फाइकोलॉजी। अस्थियां आपस में एक दूसरे से एक संयोजी ऊतक से जुड़ी होती हैं, उसे क्या कहते हैं? स्नायु या लिगामेंट। मानव शरीर की किस प्रणाली से एल्वियोली संबंधित है? श्वसन प्रणाली से। सर्पों का अध्ययन कहलाता है ओफियोलॉजी। किस खनिज को पीला केक कहा जाता है? यूरेनियम को। वेनिला किस पौधे से प्राप्त होता है? ऑर्किड से। ग्लाइकोजेन, स्टार्च और सेल्यूलोज बहुलक हैं ग्लूकोज के। गैलेना अयस्क है सीसे का। जल की गहराई मापने की इकाई है फैदम। रेटिना पर बने प्रतिबिंब का प्रभाव लगभग कितने सेकंड तक बना रहता है? एक बटे सोलहवें सेकंड तक। क्लोरोफाइसी के सदस्यों को प्रायः कहा जाता है हरा शैवाल। प्राकृतिक रबड़ बहुलक है आइसोप्रीन का। रोगों के संचरण के लिए उत्तरदायी कीटों को क्या कहते हैं? वेक्टर। फियोफाइसी के सदस्यों को प्रायः क्या कहा जाता है? भूरा शैवाल। कुछ जीव तापमानों के कम परास या चरम सहन कर सकते हैं और उसमें खूब बढ़ते हैं, उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं तनुतापी या स्टेनोथर्मल। चुंबक द्वारा लगाया गया बल एक उदाहरण है असंपर्क बल का, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स का। रोडोफाइसी के सदस्यों को प्रायः कहा जाता है लाल शैवाल। कुछ जीव तापमानों के व्यापक परास सहन कर सकते हैं और उसमें खूब बढ़ते हैं, उन्हें कहते हैं यूरिथर्मल। रॉकेट का आविष्कार किसने किया था? रॉबर्ट गोडार्ड ने। सिरके का रासायनिक नाम है एसिडिक एसिड। फलों के मीठे स्वाद का कारण है फ्रुक्टोज। थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? गले में।
वर्णांधता हमारे शरीर में किस कोशिका की गड़बड़ी के कारण होती है? रेटिना में शंकु कोशिका की गड़बड़ी के कारण। शीत निद्रा के दौरान मेंढक कैसे श्वसन करते हैं? त्वचा द्वारा। बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम क्या है? Calcium oxide. किसके इलाज में कीमोथेरेपी का प्रयोग किया जाता है? कैंसर के। एथलीट फुट रोग होता है फंगस से। पोलियो के टीके की खोज किसने की? जॉन सॉल्क ने। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तिरुवन तिरुवनंतपुरम में। आतिशबाजी में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम की। जल का शुद्धिकरण किया जाता है क्लोरीन के द्वारा। डीएनए की क्रियात्मक इकाई है जीन। सौरमंडल में किस ग्रह का द्रव्यमान एवं घनत्व पृथ्वी के समान है? शुक्र का। ईमेल के जनक हैं रे टॉमलिंसन। डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन। कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहती है? ब्रोमीन। केल्विन में मानव शरीर का तापमान कितना होता है? 310 केल्विन। दूध में कौन सा प्रोटीन उपस्थित होता है? कैसीन। नीली क्रांति संबंधित है मत्स्य उत्पादन से। होम्योपैथी चिकित्सा के जनक कौन थे? हैनीमैन। शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। नपु नपुंसकता किस विटामिन की कमी के कारण होती है? Vitamin E. अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन थी? Valentina Tereshkova. Plaster of Paris का रासायनिक नाम क्या है? Calcium sulphate hemihydrate. सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है हाइड्रोजन। ध्वनि का प्रभाव कान में कितने समय तक रहता है? एक बटे दस सेकेंड तक। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? बैंगनी रंग का। सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी तक कैसे पहुंचती है? विकिरण द्वारा। ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है ठोस में। पास्कल किसकी इकाई है? दाब की। ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है? वायुमंडलीय दाब घटता है।
गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य हो जाती है? माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर। सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है गामा किरणों की।
रबर के संश्लेषण में किसका प्रयोग किया जाता है? यहाँ पे के होगा आइसोप्रीन का, ये आइसक्रीम है, यहाँ पे होगा आइसोप्रीन। सबसे अधिक संख्या में किस तत्व के यौगिक हैं? कार्बन के। नीली स्याही बनाने में प्रयोग किया जाता है फेरस सल्फेट को। अक्रिय गैसों की खोज किसने की? रैमजे ने। खाना पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में नष्ट होते हैं विटामिन। पीले फास्फोरस को कहाँ रखा जाता है? जल में। कौन सी गैस चांदी की सतह को काला कर देती है? ओजोन। यूरिया में नाइट्रोजन कितना प्रतिशत होता है? छियालीस। अम्लों व क्षारों की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को कहते हैं लवण। किस गैस का प्रयोग सिगरेट जलाने के लाइटर में किया जाता है? ब्यूटेन का। रबर को मजबूत और उछाल लायक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? सल्फर। कच्चा एल्यूमिनियम किस नाम से जाना जाता है? पाइराइट। पृथ्वी की पर्पटी में निम्न में से कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता है? एल्यूमिनियम। शौचालयों में उपयोग किए जाने वाले दुर्गंधनाशकों में होता है बेंजीन। यकृत के अध्ययन को कहते हैं हेपेटोलॉजी। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? देहरादून में। किस जलीय जंतु में गलफड़े नहीं होते हैं? व्हेल में। पादप हार्मोन है साइटोकाइनिन। पत्तियों की सतह पर मौजूद छोटे छिद्र क्या कहलाते हैं? रंध्र। अनैच्छिक गतिविधियों का नियंत्रण करता है मेडुला। वे पदार्थ जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण होते हैं क्या कहलाते हैं? उपधातु।
ये थे science के पूरे एक हज़ार क्वेश्चंस। यदि आपको video अच्छा लगा है, video को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चलिए साइनिंग आउट।